हलो फ्रेंट्स मैं हो यास्मीन बॉलिवुड के सिंगहम अजय इन दिनों बैक टू बैक फिल्में लेकर आ रहे हैं जहां एक तरफ फेब्ररी में टोटल धमाल से धमाका करेंगे तो वहीं दूसरी तरफ वो मार्च में देदे प्यार दे जैसी जबदस कॉमिटी फिल्म लेकर आने वाले हैं वहीं अजय की जोली में और भी कई बड़ी फिल्में हैं बॉलिवुड के गलियारों से अजय देवगन के फैंस के लिए एक बुरी खबर सामने आ रही है बताया जा रहा है कि अजय देवगन की आने वाली एक जबदस्ट आक्शन त्रिलर फिल्म बंद हो गई है जिसमें उनके साथ सूरज पंचोली भी नजर आने वाले थे बता दे कि साल 2018 के मिड में ऐसी खबरे सामने आई थी कि अजय देवगन और सूरज पंचोली एक आक्शन फिल्म के लिए हाथ मिला रहे है जिसको रैमो डिसूसा डिरेक्ट करने वाले है बताया गया था कि अजय और सूरज ने इस फिल्म के लिए तयारी भी शुरू कर दी है और हॉलिवोड के आक्शन डिरेक्टर से ट्रेनिंग भी ले रहे है हाला कि इसके बाद फिल्म को लेकर कोई खबर सामने नहीं आई है जहां रैमो एक तरफ सल्मान की रेस 3 की शूटिंग में बिजी हो गए थे वहीं अब वो वरुन के साथ ABCD 3 की तयारी में लगे वे है इसके बाद वो सल्मान के साथ Dancing Daddy नाम की फिल्म बनाने वाले है ऐसे में रैमो के पास अजय और सूरज की फिल्म को बनाने का बिलकुल भी टाइम नहीं है यही वज़ा है कि ये फिल्म अब थंडे बस्ते में चली गई है वेल देखने वाली बात तो अब ये होगी कि क्या आने वाले समय में रैमो अजय के साथ ये फिल्म बनाते हैं या नहीं वैसे आप अजय और सूरज को एक साथ किसी फिल्म में देखना चाते हैं या नहीं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और बॉलिवुड से चुड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहे हमारे साथ अजय वाल को जो जो को मत करते हैंनो भी न्याध्य यह कंटी अग्क दोने जानी किसे घंटर नहीं लुए लिटना यार, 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 चलो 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 यार. झाल झाल